जगत में प्रतेक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्चे होती जैसे कोई बहुत तेजी से दौड नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्य रोग से पीडित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रखबाता ऐसे अनेकों धारन और भी हैं कि आख किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो कि और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मानकर जीते हैं इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोश रहता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन्द से अथ्वा संजोग से प्राप्त होती किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता है किन्तों कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराज़त कर देते हैं क्या भेद हैं उनमें और अन्ने लोगों में या आपने कभी विचार किया है सरल सा उत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराज़त नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रिदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है और फाथ निर्बलता अवश्य इश्वर देता है किन्तु मर्यादा मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो आइम विचार कीजे भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रिदे में आज एक्षा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रिदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्षा पूर्ण होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तु जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम अर्थात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव और हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम भिदे में उतार लें कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं हम तो केवल भैरे और साहस के साथ भुष्य को आलिंगन दे सकते हैं स्वागत कर सकते हैं भविष्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वायम दिचार कीजिए ज्यान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांक्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शान्त करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्तात्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ग्यानका हो या जीवन के ग्यानका या गुरुकुल में प्राप्थ होने वाले ग्यानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? ततेएक मनुष्य के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्य आता है, जब सारी स्वफ, सारी आशाय, सारे द्रिश्ट, वस्थ हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही बिखर जाते हैं, एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख्थ, किसी को धर्म संकर्ट भंतें जब धर्म का वहन ही तंकट को और धर्म का त्याग ही तुख को विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दरिद्रता के समय सरलता से चूरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सब के जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी क्षण को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाता हमें किसी प्रकार के संगर्ष का अनुभव ही नहीं चुता सहज़ता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्षी गुड़ की और खिची चली जाती है वास्तव में धर्म संगर्ट ताक्टन इश्वर के निकट जाने का स्टन होता यदि हम संगर्षों से भैवीतना सुख की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहें तो इश्वर का साक्षातकार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उस्ता है पवन से धुखने वाली खान वही भूमी पर रह जाती अर्थाद भर्म संकट से यदि हम संकट को ही टाल दूरे तो दुख तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तू क्या चरित्र नहीं तूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या इस वर्षते अंतर नहीं हो जाता दौएम विचार की दो विक्ति जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत में अवस्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अन्जाने में भी कोई अन्य विक्ति इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हृदिक प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया पिमाव के बारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोपते अरखाद किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अस्विकार किया जाता है तो उसका हृदे दुखते भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा रिदेक रोच्ते भर जाता मैं क्या ऐसा नहीं होता पर यदि एक दूसरी की स्वतंतरता का संमान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविश्कता ही नहीं होती प्रकार सुईकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मान है तब के जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का निष्टे होता है रिदय में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर सुयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते हैं? नहीं, ये तो केवल तक्य है अर्ठात, जैसा हुआ था वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी-कभी उस तथ्ये को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मत दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भय रहते हुए भी कोई तथ्ये बोलता है तो वो सत्ये कहलाता है वास्तव में सत्ये कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थाच? क्या प्रतेक्षण सत्ये बोलने का अक्षण नहीं होता? स्वें विचार कीजिए शेश्चता का क्या अर्थ है? शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थाच? मुल्य इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ज्यान प्राप्त किया मुल्य इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्य लोगों से कितना आधिक है अर्थात शेष्टता की एक्छा ज्यान प्राप्ति को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कभ होती है कुछ समय के लिए तो शेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई शेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोष, पीड़ा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु शेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्ठ करने योग्य है वो सब प्राप्ठ करना किसी से अधिक पाने की इच्छा से नहीं मात्र, आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्ठ करना उत्तम के मार्ग पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप से स्वर्धा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राक्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने। उत्तम कभी नहीं बन पाता। रखनों और पूर वाभातों के आधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं। भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं। किम्तु तल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है। ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं। सकते तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ दनते। रख्टी के लिए धी और तृष्टी के लिए धी। नहीं, आप अपने भूतकाल का स्वरन कीजे। इती हास को देखे। आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब-जब संकट आता है तब-तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती। यही तो जगत का चलन है। वस्तत संकट ही शक्ती के जन का कारण है। प्रतेक विक्ती जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है। अधिक चमकता है। आत्म विश्वास से अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए। अब तु विश्व के लिए भी। क्या ये सकते नहीं। वास्तव में, संकट का जन्म है एक अफस्तर का जन्म, अपने आपको बदलने का अप्द, अपने विचारों को उचाई पर करने का अप्द, अपनी आत्मा को बलवान, और ज्ञान मंदित बनाने का अप्द yay जो ये कर पाता है, उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वय में एक संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगहात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर सर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुँचाती नहीं वास्तव ने वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नही नही चुनौतिया नई नई विडम बनाए नई नई अव्रोध मिलते हैं सते इक पत पर वो अपने अगले पत का निड़ने करता सते इक पत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता कहीं पुरानी योजना उसे खाई में ना ढखे दे वो परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता केवल स्वेम को परवत के योग्य बना सकता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्टान की प्राप कर पाता अर्थाथ जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुप्टा एक मात्र मार्ग नहीं स्वयम विचार कीजे जीवन का हर रुक्षण निर्णे का रुक्षण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिष्य से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्ता निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सद गुणों को त्यार कर दुरगुणों को अपनाता है बस्तुता मनुष्य के जीवन में दुर्जनता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उस्ताह बढ़ता है अर्थात आतों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिति जीवन को देखने का दृष्टि कोण मात रह और जीवन का दृष्टि कोण तो मनुष्य के अपने वश्वे होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संतान के सुक्त की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का फ्रेच्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पथर को स्वयम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षाय रहती है हर पिता की निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रश्ण, क्या समय के साथ प्रतेक मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण, क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं, कि तू फीतर की शंता? फीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा? तीसरा प्रश्ण, क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लाबकारी नहीं होती? क्या प्रते एक नया प्रश्ण, एक नये उत्तर का द्वार नहीं खोलता? तो फिर संतानों को नये नये प्रश्णों, संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना? अधार, जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है, वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले, उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनो बल, वग्यान देना अधिक लाब सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूची है हन प्रेम है अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों न हो कितने भी प्रबल क्यों न हो परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है, तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए, ना मित्र को और ना ही शत्रू को, चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए, ऐसा कहना संभव नहीं, विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था, इसलिए प्रभुश्री राम, अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे, मनश्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है, वो परिश्रम करता है, दोड़ भाग करता है, और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता, तो वो नकल करता है, है ना? तनिक लोटिए अपने बच्षपन में, स्मरन कीजिए अपने बच्षपन की स्मृतियों का, क्या स्मरन हुआ? विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे, तो क्या होता था? आप ना से, परन्तु कोई न कोई, सफलता पाने के लिए नकल करता ही था, और उत्तीन भी हो जाता था, है ना? परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसी नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता, कारण? विद्याले में सब के प्रश्नपत्र एक होते थे, परन्तु जीवन के प्रश्नपत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन्न होती, तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे ना? इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है, तो नकल ना कीजिए, स्वयम के प्रश्नों का उत्तर स्वयम ढूंडिए, और सफलता आपकी ही होगी. मनुष्य का जीवन, भार और जीत, विजय और पराजय, सफलता और असफलता के मध्य जूलता रहता है, आपके साथ भी ऐसा होता होगा, है ना? जब आप सफल होते हैं, किसी चुनौती पर विजय पाते हैं, तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है, और जब आप असफल होते हैं, तब मन दुख और पीडा के सागर में डूबने लगता है, परंतु वास्तव में सफलता और असफलता है क्या? तनिक ध्यान से सोचिए, ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है, हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रु विजय पराप्त कर लें, हमारी पराजय तब होती है, जब हम पराजय स्विकार कर लें, हम आसफल तब नहीं होते हैं, जब हम लक्षन पासे के, हम आसफल तब होते हैं जब हम प्रयास करना बंद कर दें। इसलिए प्रयास करते रहें और हार ना मानें। चुकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे, जीत आपके चर्णों में होगी। आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा। क्या आपको ग्यात है। बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है। परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाय व्रिक्षों में जाना जाता है। जब उसका जन्म होता है, तब उसमें वो जटाए, वो शाखाय नहीं होती। परम्तु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है, जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है, अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है, वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है, और इस व्रिक्ष को सहारा देती है, ये जीवन का बहुत पूर्ण पत है, बिना लोग लालच, शुबकार रिकर, अन्य लोगों की सहायता करें, धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता कि, वो आपके सहायक बनते जाएंगे, आपकी जड़ों को और बलशाली बनाएंगे, आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे, सह जीवन, सहायता और निशकाम कर्म आपको मृत्यू के पश्चात भी मरने नहीं देगा, आपको अमर रखेगा, हमारा शरीर प्रकृती का एक महान अविश्कार है, इससे जटिल संगरचना संसार में और कोई नहीं, हमारा शरीर जितना जटिल है, यदि इससे ठीक से जाना जाए, तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं, हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है, जो हमें भाव, गुण और वस्तुओं का बोध कराती है, हमारे पास आखें, नाखें, स्पर्ष के लिए तवचा है, कान है, और जीवा है, सबका भिन भिन कार है, आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना, तवचा से स्पर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना, परंतु क्या आपने कभी सोचा, कि प्रकृती ने हमें दो आखें दी, दो नतने दी, दो कान दी, स्पर्श के लिए ये पूरा शरीर दी परंतु जीवा केवल एक दी ऐसा क्यों क्यों कि प्रकृति चाहती है कि हम देखे अधि सुने अधि और ग्यान अधिक अर्जित करें बोले कम क्यों कि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रन दीता है स्मरन रखिएगा ये सदा यही कहते आएं कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सद्य कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परंतु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचाल नेना चाहिए कि अपने हैं कौन कि आपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रत्संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दें और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्क, धर्म की हानि, वो सगे होकर के भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें, तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं, जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं, सदा उनके समीप रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े, बिछड़ना पड़े परंतू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्यक है आप माता पिता हैं यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आप की संतान स्वैम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी? मार्ग के काटों से स्वैम को बचाना कैसे सीखेगी? इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता है एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काट दिया व्यापारी घबरा गया वो फिर से घर लोट गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँच कर उसे भेट देनी थे राजा को भेट नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गई और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेट देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुचा उसने राजा को भेट दि राजा प्रसन्य हुए और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वण आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुचा तो पतनी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर ओर प्रसन्यता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परंतु उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं, इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए, आपका जीवन सदैव आनंद मैं हम सभी अपने जीवन में कोई ना कोई कार रे करते हैं, कार करते हैं तो ठकान की अनुभूती होती हैं, और यदि ठकान ना उतरे, तो कार करने का मन नहीं करता हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते, तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता हमें ऐसा आनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं, है ना परन्तु क्या आपने गभी सोचा है कि जो लोग संसार में सफल हैं, उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे, तो फिर वो सफल क्यों है इसका एक छोटा सा रहस्य है, वो वो कारे चुनते हैं, जो उन्हें प्रिये, जिसे करने में उन्हें आनंद आता है उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे हैं उन्हें लगता है कि वो प्रतीपल आनंद मना रहे हैं और जब आप आनंद मनाते हैं तो ठकान कैसे हैं? इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कार करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दो सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेट की घड़ी की भाती है जो रेट मीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीत है जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेट गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक्षण है उसका उप्योग कैसे करना है ये हम पर निर्भर करता है जो बीट गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शण है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परुपकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी आपके पास जो पल है उनका भरफूर सदुप्योग कीजी चुकि इस घड़ी को पलट कर आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप बाबस नहीं लोटा पाएंगे मनश्य भी बड़ा विचत्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वहें दृष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार-बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ति मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता समय अपनी करवट कब लेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उड़ाना चाहिए गर्व अभिमान और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है और परिणाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चुकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुष्य के लिए पहिली यही है कि पहचाना कैसे जाए कि अहंकार जग गया है और उसका दमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन हैं जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं तब तक ठीक है परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भावा जाए तो सावधान हो जाईए चुकि यही अहंकार है जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता हूँ एक दिन गोकुल में दो व्यापारी आए एक व्यापारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परन्तु वो गोकुल में टिक नहीं पाया उसके व्यापार ने घाटा खाय और शीग्र ही वो गोकुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यापारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक जम गए मुझे बड़ा आश्चर हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यूं कि एक मीठे शहद का व्यापारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यापारी धीरे धीरे नगर सेठ बन गया बाबा मस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता वा, कितने उत्तम विचार है उनके और उचित ही है मनुष्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उठता है और अपने वचनों से ही गिरता है इसलिए अपने जीवन में सदय मीठी बूली बूलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है? सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों न हो, कितने भी प्रबल क्यों न हो परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस से को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहु में बल, मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और पूमल सपने और इसी अवस्था में मनुष्य के भीतर पनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं सबको अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए ना परन्तु यही से अधिकतर माता पिता और संतान के मद्द विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किस्से करना है यह उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क यह होता है कि अब भी उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार्ग है अपने उत्तरदाइत्व का भान और अपनों से बड़ों के माप डंडों का भान विवा करने से पूर्व ये जान लेना आवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार्ग नहीं है अपितु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नय जीवन के साथ नय उत्तरदाइत्व भी होते और यदि इन उत्तरदाइत्वों को समझ कर निर्णे लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पस्तावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचितन नहीं लिया जब सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकृती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्य अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर लें परन्तु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भय के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहे एक दिन वही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तैयारी नहीं की होते है इसलिए सत्त से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं उसे स्विकार करें भविश्य की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाते हैं मानता हूं, ऐसा करने से आप एक विवाद से बच जाते, एक संघर्ष से बच जाते, परन्तु ऐसा बचाओ, एक बड़े संघर्ष को जन दे देता है, कैसे? हमारा मौन रहना, अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है, और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुभव करता है, और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है, एक के बाद एक, हम अन्यायम, अंचाहे रूप से संघर्ष होते चले जाते हैं, तो इसका तोड़ क्या है? अवश्यक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है, यह सामने वाले की शक्ती नहीं जो आपको रोकती है, यह आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है, हाँ, कभी कभी भय आपकी सुरक्षा अवश्य कर सकता है, परन्तु साथ साथ ये भी जान नावश्यक है कि ये भै ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भै को निकाले और खुलकर अनीती का अन्याय का विरोध कीजिए और फिर देखिएगा आपका मन कितना मुक्त कितना हलका अनुभब करेगा का विरोध करें आपका आपको नो और खुलकर अन्या कितना हलकाना है डिकाले ऐाद्रज्यक है का अन्या का विरोध के ये अन्यादक रखने राद्रआола कंवा निकाले च्रजएगा जरका आमा की ढिएखिभवास c兄 ah जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है जैसे कोई बहुत तेजी से दौर नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्य रोग से पीडित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता ऐसे अनेको उधारन और भी हैं कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्त हो और हम जीवन की उस एक निरबलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं इसकारणवश रिदे में दुख और असंतोष हेता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन से अत्वा संजोग से प्राप्त होती किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मरियादा बना लेता है किन्तु कुछ वेक्ति ऐसे भी होते है जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराज़त कर देते हैं क्या भेद है उनमें और अन्ने लोगों में या आपने कभी विचार किया है सरल साउत्तर है इसका जो वेक्ती निर्बलता से पराज़त नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रिदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है और फाथ निर्बलता अवश्य इश्वर देता है किन्तु मर्यादा मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो आएम विचार कीजे भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रिदे में आज एक्षा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रिदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्षा पूर्ण होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तु जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम अर्थात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सत्ति समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के समरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम भिदे में उतार लें कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं, स्वागत कर सकते हैं भविश्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम दिचार कीजिए ज्यान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है ये हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्षा हो जाती है कभी पढ़ाए होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहमकार से भर देता है नहीं? क्या ऐसा नहीं होता? न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पन से निर्मित होती है समर्पन मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांक्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदे को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में इश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्ञान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्ञान का हो या जीवन के ज्ञान का या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ज्ञान का उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पाण क्या यह सत्य नहीं सतेख मनुष्य के जीवन में ऐसा क्षण अवश्य आता है जब सारे स्वफ सारी आशाएं सारे द्रिश्ट वस्थ हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही दिखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख किसी को धर्म संकट में देगा जब धर्म का वहन ही संकट हो और धर्म का त्याग ही सुख को विचार कीजिए कभी किसी स्वजन के विरोध सत्य बोलने का अफ्सर प्राप्ट हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरता से चूरी करने का मार्ग प्राप्ट हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सबके जीवन में ऐसी घटना बंती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी क्षण को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हैं हमें किसी प्रकार के संघर्ष्टा अनुभव ही नहीं पूता सहज़ता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्षी गुढ की और खिची चली जाती है वास्तव में धर्म संक्ट ताक्टन इश्वर के निकट जाने का स्टन होता है यदि हम संघर्षों से भैवीतना तुक्की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहे तो इश्वर का साक्षादकार दूर नहीं बवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उस्ता बवन से जुखने वाली घान वही भूमी पर रह जाती अर्थाद धर्म संक्ट से यदि हम संक्ट को ही टाल दूर तो दुक्तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तु क्या चरित्र नहीं चूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या आईश्वर से अंतर नहीं हो जाता दौएम विचार की दो वेक्ती जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत्म अवश्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यही सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्ती इन सीमाओं को दोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हिर्देक प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? पिमाओ के स्वारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोपते अर्खाद किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अफ्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुख से भर जाता है और जब वो सीमाओं को तोड़ता है तो हमारा रिदे क्रोच से भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अर खास जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मान है कोयन विचार की सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिवे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते हैं नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआ ता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन्त। दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भए रहते हुए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम है और निर्भाय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भायता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वयम विचार कीजिए शेश्चता का क्या अर्थ है? शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ग्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ले इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ग्यान प्राप्त किया मुल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना आधिक है अर्थात श्रेष्टता की इक्छा ग्यान प्राप्ती को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिमकब होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु श्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का फ्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इच्छा से नहीं मात्र, आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्ग पर किसी अन्यस सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप से स्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता दक्रों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं तक्ते तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ दन से रेक्टी के लिए धी और प्रिष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूतकाल का स्वरण कीजिए ये थिहास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वाली शक्ती भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के चन का कारण है प्रतेक वेक्ती जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बड़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अधिक विश्व के लिए भी क्या यह सकते नहीं? वास्तव में संकट का जन में है एक अफस्तर का जन अपने आपको बदलने का अफ़ध अपने विचारों को उचाई पर करने का अफ़ध अपनी आत्मा को बलवान और घ्रान मंदित बनाने का अफ़ध जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो तो स्वयम एक संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगहात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्तर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं वास्टव नहीं वो जैसे जैसे उपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नई नई चुनाथियां नई नई विडमबन आये नई अवरोध मिलते हैं सते एक पद पर वो अपने अगले पत का लिर्णे करता। सते एक पद पर उसे अपनी योजनाव को बदलना पड़ता। कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे ले। वो परःवत को अपने योग्य नहीं बना पाता। एवल स्वेम को परवत के योग्य बना सकता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक शुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गती को ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और शान्ती प्राप कर पाता अर्थाथ जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही सफलता और सुख का एक मात्र मार्ग नहीं स्वैम विचार कीजे जीवन का हर रुक्षण निर्णे का रुक्षण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनुष्चय से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविश्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुरगुणों को अपनाता है बस्तुता मनुष्य के जीवन में दुर्जनता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्मविश्वास नहीं होता आत्मविश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्मविश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ति शाली बनाते है ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ति बढ़ती तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उस्ता पड़ता है अर्थात आत्व विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्वें होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संघर्ष के सुक्त की कामना करते हैं उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संघर्ष के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का फ्रेच्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता स्वयम चला है जिस मार्ग के कंकर पथर को स्वयम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वयम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिताई निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रश्ण, क्या समय के साथ प्रतेख मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाओतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण, क्या प्रतेख संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं, कि तू भीतर की शंता, भीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है, विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा? तीसरा प्रश्ण, क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लाबकारी नहीं होती? क्या प्रते एक नया प्रश्ण, एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता? तो फिर संतानों को नय नय प्रश्णों, संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना, ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना? अधार, जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेष्ट है, वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले, उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनो बल, वग्यान देना अधिक लाब दायक नहीं होगा वहें विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बल्ता क्या होती है प्रेम अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बल्ता होती है उसके रहस्य चाहे आप कितने भी शक्ति-शालि क्यूँ ना हो कितने भी प्रबल क्यों न हो, परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है, इसलिए यदि प्रबल रहना है, शक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है, तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए, ना मित्र को और ना ही शत्रू को, चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का वद करने में सफल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे करता है वो परिश्रम करता है दोड़ भाग करता है और यह सब करने के पस्षाद भी जब उसका काम नहीं बनता तो वो नकल करता है है ना कि तनिक लौटिए अपने बच्पन में समरन कीजे अपने बच्पन परन्तु कोई ना कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था और उत्तीन भी हो जाता था, है ना? परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसे नहीं होती, नकल करने वाला सफल नहीं होता, कारण विद्याले में सब के प्रश्नपत्र एक होते थे, परन्तु जीवन के प्रश्नपत्र और उनकी कट्नाई सब के लिए भिन्न होती, तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे ना? इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है, तो नकल ना कीजिए, स्वयम के प्रश्नों का उत्तर स्वयम ढूंडी है, और सफलता आपकी ही होगी. मनुष्य का जीवन, हार और जीत, विजय और पराजय, सफलता और आसफलता के मध्य जूलता रहता है, आपके साथ भी ऐसा होता होगा, है ना? जब आप सफल होते हैं, किसी चुनौती पर विजय पाते हैं, तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है, और जब आप आसफल होते हैं, तब मन दुख और पीड़ा के सागर में डूबने लगता है, परन्तु वास्तव में सफलता और आसफलता है क्या? ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है, हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय प्राप्त कर लें, हमारी पराजय तब होती है, जब हम पराजय स्विकार कर लें, हम आसफल तब नहीं होते हैं, जब हम लक्ष न पासके हैं, हम आसफल तब होते हैं, जब हम प्रयास करना बंद कर दें इसलिए प्रयास करते रहे और हार ना माने चुकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे जीत आपके चर्णों में होगी आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाय व्रिक्षों में जाना जाता है जब उसका जन्म होता है तब उसमें वो जटाए वो शाखाए नहीं होती परंतु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है और इस व्रिक्ष को सहारा देती है ये जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोब लालच, शुबकार रिकर, अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता की, वो आपके सहायक बनते जाएंगे आपकी जड़ों को और बलशाली बनाएंगे आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन, सहायता और निशकाम कर्म आपको मृत्यू के पस्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृति का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है, यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है जो हमें भाव, गुण और वस्तुओं का बोध कराती है हमारे पास आखें, नाखें, स्पर्ष के लिए त्वचा है, कान है और जीवा है सबका भिन्भिन्न कार है आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना, त्वचा से स्पर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना परंतु क्या आपने कभी सोचा, कि प्रकरती ने हमें दो आखें दी, दो नतने दी, दो कान दी, स्पर्ष के लिए ये पूरा शरीर दी परन्तु जीवा केवल एक दी ऐसा क्यों? क्योंकि प्रकृती चाहती है कि हम देखे अधे सुने अधे और ज्यान अधिक अर्जित करें बोले कम क्योंकि अधिक वाचाल नाश को निमंतरन दीता है स्मरन रखियेगा ये सदा यही कहते आए कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्त कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परन्तु साथ देने سے पूरव ये अवश्य पहचाल देना चाहिए कि अपने है कौन? कि आपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रक्संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दे और वो जिनका साथ देने से समाज का नाश्र, धर्म की हानी हो वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीप रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता है ना यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आप की संतान स्वयम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी मार्ग के काटों से स्वयम को बचाना कैसे सीखेगी इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काट दिया व्यापारी घबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँच कर उसे भेड़ते नी थे राजा को भेड नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गई और उस व्यापारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेड देने निकला और उस व्यापारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यापारी तनिक घबराया परन्तु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहँचा उसने राजा को भेट दिए राजा प्रसन्य हुए और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वण आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुँचा तो पतनी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर ओर प्रसन्नता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परंतु उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए आपका जीवन सदैव आनंद मेरा हम सभी अपने जीवन में कोई न कोई कार रे करते हैं तो ठकान की अनुभूती होती है और यदि ठकान ना उत्रे तो कार करने का मन नहीं करता हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता हमें ऐसा अनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं है ना परन्तु क्या आपने गभी सोचा है कि जो लोग संसार में सफल हैं उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे तो फिर वो सफल क्यों है इसका एक छोटा सा रहस्य है वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये जिसे करने में उन्हें आनंद आता है उन्हें लगता नहीं कि वो कार कर रहें उन्हें लगता है कि वो प्रतीफल आनन्द मना रहे और जब आप आनन्द मनाते हैं तो ठकान कैसे हैं? इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कारे करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दो सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेत की घड़ी की भाती है जो रेत नीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीत जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेत गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक शण है उसका उपयोग कैसे करना है ये हम पर निर्भर करता है जो बीत गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शण है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो यह पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परुकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी आपके पास जो पल है उनका भरपूर सदुप्योग कीजी चुकि इस घड़ी को पलट कर आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप बाबस नहीं लोटा पाएंगे आप, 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 आप… मनुष्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हेद्रिष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार-बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ति मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता समय अपनी करवट कब लेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उडाना चाहिए गर्ब, अभिमान और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है और परिनाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम, परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भाबना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चूकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुष्य के लिए पहिली यही है कि पहचाना कैसे जाए कि अहंकार जग गया है और उसका दमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन है जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं तब तक ही परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए तो सावधान हो जाईए चुकि यही अहंकार है जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता हूँ एक दिन गोकुल में दो व्यापारी आए एक व्यापारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परन्तु वो गोकुल में टिक नहीं पाया उसके व्यापार ने घाटा खाया और शीग्र ही वो गोकुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यापारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक चम गई मुझे बड़ा आश्चरे हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों कि एक मीठे शहद का व्यापारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यापारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया बाबा मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता वाँ कितने उत्तम विचार है उनके और उचित ही है मनुष्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उठता है और अपने वचनों से ही गिरता है इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बूली बूलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता क्या होती है सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो, कितने भी प्रबल क्यों ना हो परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है, चक्तिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का वद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है न पाहू में बल मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाह आखों में भविश्य के सुन्दर और पूमल सपने और इसी अवस्था में मनश्य के भीतर पनपता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब कुछ उस पर निवचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं? सब को अपने खटे मीठे संस्मरन स्मरन हो आए ना परन्तु यही से अधिकतर माता पिता और संतान के मद्ध विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्युक्त है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्क होता है कि उसे विवा किसे करना है ये उसका अधिकार है और माता पिता का तर्क ये होता है कि अब भी जीवन साती चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार्ग है अपने उत्तरदाइत्व का भान और अपनों से बड़ों के मापड़ंडों का भान विवा करने से पूर्व ये जानने ना अवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार्ग नहीं है अपे तु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नए जीवन के साथ नए उत्तरदाइत्व भी होते हैं और यदि इन उत्तरदाइत्वों को सम कर निर्णय लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पश्तावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचित निर्णय लिया काटा जाए ये अनुचित वरा विश्वास कीजिए लिया चाहना है वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वायू का वेग उने उड़ा कर किसी परवत से ले जा करके टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पढ़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकरती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है फीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्त अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर लें परन्तु समय की आंधी उसे वास्तविक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भय के कारण आप सत्य को सामने नहीं लेकर आना चाहिए एक दिन वही भय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भय का सामना करने की तैयारी नहीं की होते है इसलिए सत्य से भागे ने उसे छिपाए भी ने उसे स्विकार करें भविश्य की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाते हैं कि उस शक्तिशाली से विवात करने से बचने के लिए आप मौन रह जाते हैं मानता हूं ऐसा करने से आप एक विवात से बच जाते हैं एक संघर्ष से बच जाते परन तु ऐसा बचाओ एक बड़े संघर्ष को जन दे देता है कैसे हमारा मौन रहना अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुखव करता है और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है एक के बाद एक हम अन्यायम अंचाहे रूप से समलित होते चले जाते तो इसका तोड़ क्या है ये समझने के लिए ये जानना आवश्चक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है ये सामने वाले की शक्ती नहीं जो आपको रोकती ये आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है हाँ कभी कभी भय आपकी सुरक्षा आवश्चक कर सकता है परन्तु साथ साथ ये भी जानना आवश्चक है कि ये भय ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भय को निकाले और खुलकर अनीती का अन्याय का विरोध कीजिए और फिर देखिएगा आपका मन कितना मुक्त कितना हलका अनुभ़व करेगा आपका मन कितना है कितना है